Please, I kindly request.
तो दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद है कि अच्छे ही होंगे। जी हाँ, आज के दिन हम बात करेंगे पांच बड़ी फिल्मों के बारे में और दोस्तों आपको बताएंगे कि आखिरकार पुष्पा मूवी की तरफ से क्या अपडेट निकल के आ रही है और दोस्तों सलार फिल्म आखिर ऐसा कौन सा अवार्ड जीत चुकी है कि अब ये फिल्म बड़ी फिल्मों में शुमार हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं Av box office. Like करके सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगी साउथ हॉलीवुड और बॉलीवुड की सभी अपडेट शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं सबसे पहले फिल्म पुष्पा द रूल की। तो आप सभी को पता है कि दोस्तों सबसे पहले इस मूवी का एक ग्लिम्पस रिलीज कराया गया था जिसका नाम था कि पुष्पा कहाँ है। और दोस्तों उसके अंदर एक डायलॉग था कि जब शेर दो कदम पीछे ले तो समझ लेना वो शिकार करने के लिए कदम पीछे हटा रहा है, पर दोस्तों जब वो दो कदम से तीसरा कदम पीछे ले तो समझ लेना कि पुष्पा भाव आ रहा है। दोस्तों इतने बड़े डायलॉग मारने के बाद में उनका काफ़ी टाइम के बाद में एक और ग्लिम्पस रिलीज होता है जिसके अंदर हमको उनका लुक रिवील करा जाता है। और भाई साहब उस ग्लिम्पस ने तो जैसे कि यूट्यूब के ऊपर, Box office के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, हर जगह पे तहलका मचा दिया क्योंकि दोस्तों काफ़ी टाइम तक ट्रेंड करा था वो। उसके बाद में दोस्तों रिलीज़ हुआ उनका गाना और दोस्तों गाना रिलीज़ होने के बाद में अभी तक जब तक आप ये वीडियो देख रहे हैं शायद से 40 मिलियन प्लस व्यूज़ हासिल कर चुका होगा। अब दोस्तों इस मूवी की बड़ी अपडेट निकल के ये आ रही है कि अभी तक पुष्पा जो 2 है यानी कि पुष्पा द रूल के जो सॉन्ग है वो अभी तक ट्रेंडिंग कर रहा है और ट्रेंडिंग करने के साथ साथ में हम सभी के बीच में इसके एक और सॉन्ग की अनाउंसमेंट आने जा रही है। अब दोस्तों वो अनाउंसमेंट कब होगी और कितनी तारीख को होगी तो आपको बता दें कि ये अनाउंसमेंट 5 तारीख को हम सबके बीच में होने वाली है। और दोस्तों अगला गाना कब आएगा ये भी आपको उसी समय पर बता दिया जाएगा। हालांकि दोस्तों ये भी सुनने के लिए मिल रहा है कि pushpa 2 के बाद में पुष्पा 3 का भी अनाउंसमेंट हो सकता है। अब दोस्तों ये कितनी सच्ची बात है कितनी झूठी बात है वो हमको बाद में पता चलेगी। दोस्तों अब हम बात करते हैं हमारी दूसरी फिल्म यानी कि सलार मूवी के बारे में। आप सभी को पता है कि सलार का पार्ट 1 जिसने हम सभी के बीच में तहलका मचा दिया था और दोस्तों प्रशांत नील ने जहां पर इस फिल्म को डायरेक्ट करा है तो मानना पड़ेगा कि फिल्म के अंदर काफ़ी ज़्यादा दम और काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा था। अब दोस्तों कई सारे जो हेटर्स है प्रभास सर के, उनका कहने का मतलब ये था कि सलार मूवी के नाम मज़ा नहीं आया, ऐसा वैसा फलाना ढिंका। और दोस्तों उनके कहने का ये भी मतलब था कि सलार फिल्म इंडिया के अंदर तो एक फ्लॉप फिल्म ही साबित होगी। तो आपको बता दें कि सलार जैसी शानदार मेगा ब्लॉकबस्टर फिल्म अब हम सभी के बीच में जापान में रिलीज होने जा रही है। और दोस्तों जापान में रिलीज होने का मतलब ये है कि ये फिल्म ऑलरेडी एक काफ़ी बड़ी फिल्म मानी जा रही है। क्यों दोस्तों? क्योंकि जापान में वही फिल्म रिलीज होती है जो कि इंडिया में ऑल टाइम मेगा ब्लॉकबस्टर होती है। आपको बता दें कि इसके पहले ट्रिपल आर मूवी रिलीज हुई थी जापान के अंदर, जहां से ट्रिपल आर ने 140 करोड़ रुपए कमाए थे।
बाहुबली फिल्म रिलीज हुई थी जिसने 22 करोड़ रुपए कमाए थे। थ्री इडियट्स फिल्म रिलीज हुई थी जिसने कमाए थे 8 करोड़ रुपए। और दोस्तों इसी के साथ में सुल्तान फिल्म भी रिलीज करी गई थी। जी हाँ, उसने भी इस फिल्म से कहीं ज़रा अच्छा कलेक्शन करा और यकीन मानिए कि ये सभी फिल्में इंडिया के अंदर ब्लॉकबस्टर फिल्में थी। अब दोस्तों जापान के अंदर जब सलार मूवी रिलीज हो रही है तो मानना पड़ेगा कि फिल्म ऑडियंस को कहीं ना कहीं पसंद आई और दोस्तों फिल्म Box office पे इंडिया के ऊपर काफ़ी बड़ा कलेक्शन करके बैठी है। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है, कमेंट जरूर करिएगा। चलिए दोस्तों इसी के साथ में हम बढ़ते हैं हमारी अगली मूवी की तरफ। तो दोस्तों हमारी अगली मूवी निकल के आती है Ruslaan मूवी, जिसके अंदर दोस्तों आपको आयुष शर्मा काम करते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि दोस्तों सलमान खान के जीजा हैं। और दोस्तों उनके जीजा जब से Box office पे आए हैं, जब से उनकी फिल्में फ्लॉप होना चालू हो चुकी है। हाल फिलहाल दोस्तों Ruslaan का जो बजट है वो है 25 करोड़ रुपए। और दोस्तों Ruslaan फिल्म को डायरेक्ट करा है करण ललित भूटान ने। अब दोस्तों बढ़ते हैं फिल्म के कलेक्शन की तरफ। तो दोस्तों मूवी ने अपने पहले दिन कमाए थे 6 लाख रुपए। दोस्तों फिल्म ने अपने सातवें दिन कमाए 29 लाख रुपए। और दोस्तों ये फिल्म अपने आठवें दिन लगभग 35 लाख रुपए कमाते हुए नजर आ रही है, जिसे चलते इस फिल्म का 8 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 4 करोड़ 35 लाख रुपए होगा। और दोस्तों इसको ही आप इस मूवी का फर्स्ट वीक कलेक्शन भी मान सकते हैं, जो कि है 8 दिनों का। तो दोस्तों यहाँ पर तो Ruslaan फिल्म Box office पे एक काफ़ी बड़ी डिजास्टर साबित हो चुकी है। अब दोस्तों बढ़ते हैं हमारी अगली फिल्म यानी कि Maidaan की तरफ। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि अगर Maidaan फिल्म सोलो रिलीज होती ना तो माँ की कसम खा के बोल रहा हूँ कि Ajay देवगन सर सभी फिल्मों को पछाड़ के रख देते और दोस्तों एक बार फिर से ब्लॉकबस्टर फिल्में देते। जी हाँ, अमित शर्मा के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म Maidaan, जो कि दोस्तों मेरे दिल के ना घर कर चुकी है और जो कि अभी इस वक्त इस समय पे बड़े मियाँ छोटे मियाँ से कहीं ज़रा अच्छे कलेक्शन लेके आ रही है। जी हाँ, आपको बता दें कि 60 करोड़ के बजट में बनने वाली फिल्म Maidaan ने अपने पहले हफ्ते में 28 करोड़ 35 लाख रुपए कमाए। तो दोस्तों मूवी ने अपने दूसरे हफ्ते में बड़े मियाँ छोटे मियाँ से ज़्यादा कमाते हुए 10 करोड़ रुपए तक का कारोबार करा था। अब दोस्तों ये फिल्म अपने तीसरे हफ्ते में एंट्री ले चुकी है और दोस्तों मूवी ने अपने 22वें दिन 55 लाख रुपए कमाए। तो दोस्तों मूवी अपने 23वें दिन का प्रिडिक्शन लगभग 60 लाख रुपए का बता रही है, जिसे चलते इस फिल्म का 23 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन छियालीस लाख छियालीस करोड़ पच्चीस लाख रुपए हो चुका है। और दोस्तों मूवी का बजट है 60 करोड़ रुपए और Maidaan film world wide market में लगभग 75 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी है। यानी कि दोस्तों वर्ल्ड वाइड मार्केट में Maidaan फिल्म हो चुकी है हिट। अब दोस्तों बढ़ते हैं हमारी लास्ट और आखिरी फिल्म की तरफ, जिसका नाम है बड़े मियाँ छोटे मियाँ। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि जिस तरीके से इस फिल्म का नाम है बड़े मियाँ छोटे मियाँ, वैसे ही दोस्तों ये फिल्म भी एक काफ़ी बड़ी डिजास्टर साबित हो चुकी है। दोस्तों अली अब्बास जफर, जो कि इसके पहले सुल्तान, टाइगर जिंदा है, भारत मूवी और दोस्तों कई सारी सुपरहिट फिल्में दे चुके हैं। दोस्तों उसके बावजूद भी इतनी घटिया फिल्म वो देंगे ये मैंने सोचा भी नहीं था।
जी हाँ दोस्तों, Bade Miyan Chote Miyan ने अपने पहले हफ्ते में उन 50 करोड़ 90 लाख रुपए कमाए। तो दोस्तों मूवी ने अपने दूसरे हफ्ते में Maidaan मूवी से कम केवल 8 करोड़ 60 लाख रुपए कमाए। अब दोस्तों ये फिल्म अभी अपने तीसरे हफ्ते में एंट्री ले चुकी है और तीसरे हफ्ते में एंट्री लेते से ही मूवी ने अपने बाईसवें दिन कमाए 40 लाख रुपए। तो मूवी अपने तेईसवें दिन प्रिडिक्शन बता रही है 50 लाख रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का 23 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन तिरसठ करोड़ रुपए के आसपास का देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी हमारी पांच फिल्में। अगली आपको कौन सी फिल्म की अपडेट जानना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।